अध्यादेश जब संसद के अंदर आएगा तो संसद में लोकसभा में तो BJP के मेजॉरिटी है लेकिन राज्यसभा के अंदर BJP के मेजॉरिटी नहीं है 238 में से 93 केवल BJP के हैं तो अगर सारी non-BJP पार्टियां मिल जाएं तो इस अध्यादेश को हराया जा सकता है इसे गिराया जा सकता है और अगर ये अध्यादेश गिर गया तो आप ये मान के चलिए कि 2024 का सेमी फाइनल हो जाएगा राज्यसभा के अंदर अगर इनका अध्यादेश बिल नहीं बन पाता और हार जाता है पूरे देश में बहुत स्ट्रॉंग मेसेज जाएगा कि मोदी सरकार दुबारा नहीं आ रही है मेरी अभी इसमें काफी विस्तार से चर्चा हुई माननी है अखिलेश जी से और मैं तहे दिल से उनका शुक्रियादा करता हूँ दिल्ली के लोगों की तरफ से दिल्ली के दो करोड लोगों की तरफ से अखिलेश जी का और उनकी समाजवादी पार्टी का में शुक्रियादा करता हूँ कि उन्होंने हमें पूरा अश्वासन दिया है कि राज्यसभा के अंदर जब आएगा तो पूरे समर्थन करेंगे दिल्ली वालों का और इसका विरोध करेंगे आपको भरुसा दिलाता हूँ कि समाजवादी पार्टी का पूरा साथ आपके साथ है साथ ही साथ जो आप अच्छा काम कर रहे हैं सिक्षा के छेत्र में स्वास के छेत्र में वो भारती जंता पार्टी को रास नहीं आ रहा अच्छे काम को बिगाड़ने का काम देश में अगर कोई काम कर रहा है तो वो भारती जंता पार्टी है और आपके अच्छे काम को और अच्छी सोच को देख करके घबरा रहे हैं उन्हें लग रहा है कि दिल्ली की जनता कहीं साथ बढ़ते सनाटा न कर दे बीजेपी को हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दवाई